नमस्कार तोस्तों वेलकम बेक टो मैं यूटीव चनल कैसे आप सब आई होगे गाइस क्या आप गर्मी का मौसम जैसे शुरू होता है या फिर बारिस का मौसम शुरू होता है तो हमारे फेस पे फंगल इंफेक्शन होने के जादा जान्स रहते हैं क्योंकि मौसम में नमी आ इसलाली ऊटी है और स्वेयटिंग इंफ यहीं है जिसे फेस पे ड़ने 산ा जाती है और अगर आप साबून का रिफेस कता ही ना करें क्योंकि साबून से फेस पे डलोडों यहीं हो ड्रोडीने सा जाए। स्कीन में जो मॉच्चर होता है वो देले-देले स्कीन से गायग हो जाएगा और स्कीन बिलकुल रफ और बेकार हो जाएगी तो आपको क्या करना चाहिए तो आपको इस प्रैक्ट आप लोगों के साथ मैं या इसको आप बॉड़ी होज भी बहुत सकती हो आप इसको अपनी हाथ हं पांड़ भी तोष सब स्क Tian Rumo St Stories!! जाती दिरे दिरे रिमोल हो जाएंग और एंगम से रमोल चलू पर रख जो देखेत के आज यह कहां जो मैंने पैक त्यार कियाति है यह मैं बताते हु आपकोया आपके जुस्किन उस country पर करेंगा और भूप न्हीं से सकते हो तो भी अराम जब भी चमच लेना है किसी बी बावल में डालना आप उसको और उसके बाहत इसको आपके पास अगर दोध है तो आप दूद डाले दूद अगर आपके पास ठंटा रो मिल्क है तो आप इसके अंदर आड़ करना और पूरे फेस पे हाथ पे आप इसको अपलाई करना गर्दन पे बिल्कुल मत बोलना क्योंकि गर्दन की स्कीन बिल काफी डाक हो जाती है और तो आप इसको पूरी बोड़ी पर अपलाई कर सकते हैं आप चाहो तो आप इसके अंदर दूद दही या फिर आप ग्लाव जल एड़ करना इसको थोड़ी दिर करने देना क्योंकि इसमें थोड़ी थोड़ी ग्रेंग्री रहते हैं थोड़ी बिल्कुल बारिक फाइन में तो यह सौफ्ट हो जाएंगे और फिर आप अपने पूरे फेस पर इसको अपलाई करना बोड़ी हलके हाथ से आप इसको पूरे फेस पर इसको रब करना और उसके बार में आप सिंपल पानी से आप गोश्ट कर लेना आप देखोगे दीले दीले स्केन पर क्या गया नि में तो आपको क्या करना है आपको मेरी चैनल पर वापस आना है तो चलो शुरू करते हैं आज की रेमेडी हमें लेना है सबसे पहले दो चमच चावल हमारी स्किन को टाइट करेगा और स्किन पे ग्लो लाएगा आप चाओ तो आप में चावल का आटा भी ले सकते हूं उसके बाद मैं लिए एक चमच दलिया जो कहने वाला दलिया होता हूं अगर आपको दलिया नहीं लेना है तो आप एक चमच गहूं का अटा ले सकते हूं उसके बाद मैं लिए दो चमच मूंग चिल का जो ग्रीन वाली दाल होती है और इसके बाद में मैं इसके अंदर डालूँगी दो चमच चने की डाल आप चाहो तो इसकी जगह पे बेसन य प्राइस आ सकते हैं और इनको अगर आपको लगे कि आपका पाउडर फाइन नहीं बना तो आप इसको चान ले और चान के जो बरिक पाउडर बने वह आपको यूज मिलाना है इन सब चीजों को करके रख लेना है इसको अच्छे से आप इसको किसी भी क्लीन जार में आप स्टोर करके रख सकते हैं 15-20 दिन तक बिल्कुल भी खराब नहीं होगा क्योंकि सारी चीजे ड्राइए हैं और हमने इसको जब यूज करना है तो एक चमस लेनी है इसके बाद में आप यह मैंने दूद एड़ करके एक चमस के साथ मैं इसको मिक्स करके थोड़ दिर के ही और स्मुथ है और श्यान अटनठिट में होगा है यह देन नमकि आटने कर रकोरें आधे तो कि लिए लुकुल श्यायाख हमे प्लोग पसंद आती है तो इस प्लीष इस इस इविचलर को लाइक करें शियर करें और सबसक्राइब करस menoros